हेलो फ्रेंट कैसे हो आप सभी आजब आपको बताएंगे पूजा घर में जल का लोटा क्यों रखा जाता है अगर वीडियो थोड़ी से भी अच्छी लगे तो जादा से जादा लोगों में शेयर कर दें तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं आपने अक्चर घर के बड़ों को ऐसा करते हुए सुना होगा कि पूजा घर में किसी भी अन्यवस्तु के साथ किसी बरतन में जल जरूर रखें इसके अन्यकारन बतاتे हैं और इसका महत भी अलग बताते हैं ऐसा कहा जाता है कि पूजा के इस्तान में रखा हुआ जल इस बात का प्रती70 है कि आप भगवा ग्रहन कर सकें दरासल यह बात हमारे सास्त्रों में भी लिखी है कि पूजा के इस्तान पर हमेशा जल का लोटा रखने से घर में समर्दी बनी रहती है यदि आप पूजा के इस्तान और ताबे के बरतन में जल रखते हैं तो यह जादर सुब माना जाता है लोगों की माननता है यह भी है कि पूजा इस्तान पर जड़ रखने से ब्यक्ति की मनों कामना की पूर्ती भी होती है और घर में उर्जा का संचार होता है आए जानते हैं जोटसी आचारिय जी से जोटसी के अनसार घर के मंदर में इताबे या अन्बा धातू के बरतन में पानी रखें इस जल को नियमित रूप से बदलें और इसका छड़काव घर के हर एक कौने में जरूर करें घर में जल का छड़काव करने से सकारत मकूर जा आती है इसके साथ ही यह भी कहा जाता है कि पूजा कक्च में रखा हुआ जल नकारत मक्ता को आपोसुषित करता है जल रखने के लिए सबसे पवित्र धातू ताबे को माना जाता है इसलिए इसमें ही जल रखना सबसे ज़्यादा सुभ होता है पानी से भरे ताबे के बरतन को रखना घर की प्रगती के लिए सुभ माना जाता है ऐसी मानता है कि जब भी पूजा के बाद आरती समापत होती है तब उसका आचमन जल से ही किया जाता है ऐसा करने का कारण ये है कि जल की पूजा बढ़न देव के रूप में होती है और वही दुनिया की हर एक बस्तू की रक्षा करते हैं इसलिए पूजा कक्च में भी जल रखने की सला दी जाती है इससे समस्त देवी देवताओं समेट घर के सदस्यों की भी रक्षा हो सके क्योंकि आरती के समय जल का आचमन किये बिना पूजा अधूरी मानी जाती है इसलिए पूजा घर में जल रखा जाता है जिससे पूजा अधूरी छोड़ कर आपको जाना ना पड़े और आप उसी जल का इस्तिमाल कर सकें जो पूजा घर में रखा हुआ है पूजा घर में रखे जल में डालने तुलसी डल ऐसी मानता है कि यदि आप पूजा घर में रखे जल में तुलसी की कुछ पत्तियां डाल कर रखती है तो यह जल और जादा पवित्र हो जाता है यह जल किसी पवित्र नदी का जल भी हो सकता है जो पूजा इस तल को सुद्ध रख सकता है इसलिए पूजा इस्तान पर जल रखना जरूरी माना जाता है पूजा के स्तन पर रखे हुए जल को समर्दिक का पृतिक माना जाता है माननेता है कि इस जल की और सकार्त मक्त उर्जा आकरसित होती है और ये आपके घर आसपास मौले में उर्जा का संचार करती है जो मन को सांध करने में मदद करती है इसके अलावाज भक्त द्वारा इसर के दिब रूप के पैर और हाँ दोने के लिए उनके उपर जल चड़ाया जाता है जल में इसर की मूर्दियां को इसनान करवाया जाता है और इसका चहरा दोने के लिए उन पर पानी की छिड़का जाता है यह उसी परकार होता है giycese किसी आत्रा के बाद घर में आये महमान को जल्न से पैरों को धूने की सला दी जाती है पुज़ा घर में जल रखना जोत से मानता होने के साथ हमारी सरद्धा का भी प्रती के है और इस बात भी की और इसारा करता है कि जैसे हम भोजन के बाद जल गरहन करते हैं बैसे ही मंदर में भगवान के लिए भी जल रखना जरूरी होता है अगर फ्रेंड ये स्टोरी आपको जरासी भी पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कर दें ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर कर दें अगर चैनल पर पहली बार आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें धन्यावाद